अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर वेलकम कहती हूँ। हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं आज के लेक्चर के अंदर, that is Rhythmic Acoustic Dimension, जिसके अंदर हमारा मेन टॉपिक जो है वो है meter and variations in meter. Lecture number 20 है, सब्जेक्ट है हमारा Introduction to Literary Studies. Previous lecture में हम लोग लेक्सिकल थीमेटिक डायमेंशन को कवर कर चुके थे और जो हम लोगों ने Rhythmic Acoustic Dimensions में टॉपिक कवर करने हैं वो स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहे होंगे। इनमें से फर्स्ट टॉपिक आज हम कवर करने जा रहे हैं इस लेक्चर नंबर 20 के अंदर। तो meter and variations in meter, क्या होता है Meter? Meter बेसिकली पोइट्री के अंदर रिदम क्रिएट करने के लिए यूज़ किया जाता है, यानी किसी भी वर्स या लाइन के अंदर जो रिदमिक स्ट्रक्चर होता है उसको हम लोग Meter कहते हैं। ये रिदमिक स्ट्रक्चर कैसे आता है? स्ट्रेस्ड अनस्ट्रेस्ड पैटर्न के साथ, स्ट्रेस अनस्ट्रेस्ड सिलेबल्स के साथ। ये सिलेबल्स क्या होते हैं? सिलेबल्स बेसिकली हम कहते हैं वोवल साउंड को, वोवल को नहीं, वोवल साउंड को, यानी कि जहाँ पे हमारे पास ए ई आ ओ उ इस तरह की आवाज़ें आए ना, उन आवाज़ों को हम लोग सिलेबल कहते हैं। तो basically in poetry meter refers to the rhythmic structure of a verse or line determined by the arrangements of stressed and unstressed syllables. It is the pattern of beats or accents that give a poem its musical and rhythmic quality. Meter is often used to create a specific rhythm and enhance the emotional impact of the poem. अब जो Meter है ना, उसका यूनिट फुट होता है, और फुट किस तरह बनता है? स्ट्रेस्ड और अनस्ट्रेस्ड सिलेबल्स को मिला के बनता है। डिफरेंट कल्चर्स और पोएटिक ट्रेडिशंस की बात की जाए, उन सब के अपने टाइप्स ऑफ फीट होते हैं, ठीक। लेकिन कुछ कॉमन एग्जांपल्स उनको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। उनको डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने Meter के ऊपर, सिलेबल के ऊपर और जो, अ, बेसिकली टाइप्स है Meter की, इन सब के ऊपर ऑलरेडी एक और डिटेल लेक्चर बनाया हुआ है। मैं कुछ लिंक है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। आप लोगों ने ये वीडियो देखने के बाद वो लिंक्स लाजमी देखने ताकि आपको ओवरऑल इस टॉपिक पे कमांड हो जाए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो एनी हाउ जो एग्जांपल्स हैं उनके अंदर हमारे पास पहले आयम्ब आ जाता है, फिर ट्रोची आ जाता है, एनापेस्ट है, डेक्टाइल है, स्पॉन्डी है। आयम्ब क्या होता है? जिसमें हमारे पास एक सिलेबल जो होता है वो अनस्ट्रेस्ड होता है, दूसरा स्ट्रेस्ड होता है, फिर अनस्ट्रेस्ड, फिर स्ट्रेस्ड, ये स्ट्रक्चर चलता है, अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड। जैसे डम, ठीक है, टू बी और नॉट टू बी, इसमें हमारे पास क्या पैटर्न रहा? पहला अनस्ट्रेस्ड फिर स्ट्रेस्ड फिर अनस्ट्रेस्ड फिर स्ट्रेस्ड फिर अनस्ट्रेस्ड फिर स्ट्रेस्ड ये पैटर्न चला। ठीक? ये था I am कि पहला अनस्ट्रेस्ड होता है सिलेबल दूसरा स्ट्रेस्ड होता है। फिर टोशी में क्या होता है? हमारे पास पहला सिलेबल स्ट्रेस्ड होता है, फिर दूसरा अनस्ट्रेस्ड होता है, जैसे कि डम डा ठीक है? डम शुरू पे ज़ोर है, अगले वर्ड पे यानी कि अगले सिलेबल पे ज़ोर नहीं है। और सिलेबल क्या है यहाँ पे? जो वोवल साउंड आ रहा है उसको कहते हैं, जैसे कि टाइगर टाइगर बर्निंग ब्राइट ठीक? यहाँ पे क्या है? Stressed unstressed stressed unstressed stressed unstressed और स्ट्रेस्ड ये पैटर्न चल रहा है। क्लियर तो आई में क्या था? पहला अनस्ट्रेस्ड था, दूसरा स्ट्रेस था। टोशी में क्या है? पहला स्ट्रेस्ड है, दूसरा अनस्ट्रेस्ड है। क्लियर अब एनापेस्ट में क्या होता है? एनापेस्ट के अंदर हमारे पास पहले दो अनस्ट्रेस्ड सिलेबल होते हैं देन थर्ड वन जो है वो स्ट्रेस्ड होता है। ठीक? जिसमें जैसे देखिए डडा डम। अब डडा डम जो है ना, इसमें डाडा जो है वो अनस्ट्रेस्ड है, डम जो है वो स्ट्रेस्ड है, वहाँ पे ज़ोर दिया गया हुआ है। And the sheep will safely graze ठीक? देखा आपने? And the sheep will safely graze यहाँ पे इन दोनों पे ज़ोर दिया गया है। तो ये क्या है? अनस्ट्रेस्ड अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस्ड क्लियर फिर है डेक्टाइल जिसमें पहला सिलेबल हमारे पास स्ट्रेस्ड होता है, दूसरा अनस्ट्रेस्ड और तीसरा भी अनस्ट्रेस्ड होता है। क्लियर जैसे डम डडा, ठीक? पहला क्या था हमारे पास I am के अंदर? डरम। दूसरा डम डा, ठीक है? डम डा। तीसरा डा डम, ठीक? ये जो स्मॉल में मैंने लिखा है ना, इससे आपको आइडिया होगा कि ये अनस्ट्रेस अनस्ट्रेस स्ट्रेस चल रहा है। फिर डम डा यानी कि स्ट्रेस्ड अनस्ट्रेस अनस्ट्रेस चल रहा है। इस तरह आपको लिखा हुआ देख के ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। यानी कि अब हम बात करें थे डेक्टाइल की तो डेक्टाइल में डम डडा यानी कि डी यू एम मैंने कैपिटल लिखा है, यानी कि स्टार्टिंग पे स्ट्रेस्ड आ रहा है, फिर अनस्ट्रेस्ड अनस्ट्रेस्ड चल रहा है। Half a league half a league ठीक? ये इसका वो है साउंड है। देन है हमारे पास स्पॉन्डे जिसमें हमारे पास दोनों पहले क्या होते हैं? स्ट्रेस्ड होते हैं। हेवन एंड अर्थ ठीक? दोनों पे ही ज़ोर दिया जा रहा है कंजेक्टिवली स्ट्रेस सिलेबल्स ठीक? तो ये क्या है? ये सारी इनकी डेफिनेशन साथ ही लिखी हुई है, आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी, साथ ही इनकी एग्जाम्पल्स भी दी हुई हैं, ये आप मस्ट लाजमी देख लीजिए। तो Meter किसे कहते हैं? Rhythmic पैटर्न को, ठीक है, Rhythmic स्ट्रक्चर को Meter कहते हैं। और जो Meter का यूनिट है वो है फीट, ठीक है, फुट जो है वो Meter का यूनिट होता है। और फुट कैसे बनता है? दो सिलेबल मिलकर एक फुट बनाते हैं, ठीक है, कि दो सिलेबल मिलकर एक फुट बनाते हैं। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस्ड, ये दो सिलेबल हो गए, ये दो सिलेबल मिलकर एक फुट बना रहे हैं। अब ये जो अरेंजमेंट होती है इन फीट की, फुट की प्लूरल होती है फीट, ठीक? ये जो अरेंजमेंट है इन फीट की, ये different types of poetic meters बनाते हैं। अब वो Meter कौन कौन से हैं, उनकी वेरिएशन क्या है? आयम्बिक पेंटामीटर। यानी मैंने आपको क्या बताया था अभी, स्ट्रेस्ड अनस्ट्रेस्ड। फॉर एग्जांपल ये क्या है, दो सिलेबल है, दो सिलेबल मिलकर क्या बनाएंगे, एक फुट बनाएंगे। एक फुट बन गया। अब ये एक फुट ही एक Meter होता है, ठीक, यानी कि Meter का यूनिट फुट होता है। अब ये जो एक Meter है, अगर ये एक Meter की जगह पाँच Meter बन जाए तो it means आयम्ब, ठीक है। आयम्ब किसे कहते हैं, पाँच को कहते हैं, या आयम्बिक, ठीक। अगर ये एक Meter पाँच Meter बन जाए तो वो आयम्बिक कहलाता है, जिसके अंदर हमारे पास टोटल टेन सिलेबल्स होंगे। समझ आ रही है? मैं आपको थोड़ा सा और ज़्यादा ब्रीफ कर देती हूँ, मतलब क्लियर करके बता देती हूँ कि एक Meter में हमारे पास दो सिलेबल हैं, ठीक। अब हमारे पास जो दो सिलेबल हैं, हम उनको फाइव से मल्टीप्लाई करें तो टेन आता है। अगर हमारे पास टेन सिलेबल्स हो जाएंगे तो हमारे पास कितने Meter होंगे, पाँच, ऑब्वियस ही बात है। कैसे? क्योंकि एक Meter के अंदर दो सिलेबल होते हैं, अगर हमारे पास दस सिलेबल होंगे तो वो पाँच Meter बन जाएंगे, और पाँच को हम लोग पेंटा कहते हैं, ठीक है। तो यानी पाँच Meter मीन्स पेंटामीटर। तो आयम्बिक पेंटामीटर हमारे पास फर्स्ट वेरिएशन हो गई। This is one of the most famous and frequently used meter in English poetry. It consists of five iambs per line, resulting in ten syllables in total. और आयम्ब जो था हमने देखा था कौन सा पैटर्न फॉलो कर रहा था, ये देखिए स्क्रीन पे। आयम्ब बेसिकली पैटर्न फॉलो कर रहा है अनस्ट्रेस्ड को और स्ट्रेस्ड को, है ना। Iamb consist of one unstressed syllable followed by one stressed syllable, डडम, ठीक। तो यहाँ पे आयम्ब मीन्स हमारे पास पहला अनस्ट्रेस्ड आ गया, दूसरा स्ट्रेस्ड आ गया, और ये अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड कितनी दफ़ा आया हमारे पास, दस दफ़ा आया, ठीक। यानी टोटल दस सिलेबल्स हो गए। और अगर हम अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस को इकट्ठा करें तो हमारे पास पाँच Meter हो गए। क्लियर है? तो आयम्ब बेसिकली अनस्ट्रेस स्ट्रेस के पैटर्न को कहते हैं, ये याद रखना है आपने। मैं थोड़ी देर पहले कुछ और बता गई थी आपको, लेकिन आपने याद रखना कि आयम्ब बेसिकली अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस्ड, अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड इस पैटर्न को कहते हैं।
और अगर ये अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड मिलके दस सिलेबल हों और फाइव Meter हो तो हम उसको आयम्बिक पेंटामीटर कहते हैं। क्लियर? नीचे एग्जाम्पल कोट की हुई है। फिर टर्शोइक टेट्रामीटर, टेट्रा का मतलब क्या होता है? फोर। अब जिसके अंदर हमारे पास फोर Meter आ जाए, four metre means eight syllables, जिसमें हमारे पास एट सिलेबल्स आ जाएं वो टेट्रामीटर होगा। और trochaic means stressed unstressed stress unstressed stress unstressed, यानी कि ये वाला पैटर्न, पहला स्ट्रेस सिलेबल हो, दूसरा अनस्ट्रेस्ड हो, फिर स्ट्रेस सिलेबल हो, फिर अनस्ट्रेस्ड हो। ये याद रखना है आपने कि टर्शोइक में हमारे पास पहला स्ट्रेस सिलेबल होता है, दूसरा सिलेबल अनस्ट्रेस्ड होता है, जबकि आयम्बिक में हमारे पास पहला सिलेबल अनस्ट्रेस होता है, जबकि दूसरा स्ट्रेस्ड होता है। अब टर्शोइक टेट्रामीटर मीन्स हमारे पास पहला सिलेबल स्ट्रेस्ड होगा, दूसरा अनस्ट्रेस्ड होगा, और ये हमारे पास टोटल फोर टाइम आएगा, ठीक। यानी कि स्ट्रेस अनस्ट्रेस का जो कपल है ये हमारे पास फोर टाइम रिपीट होगा। या ये जो सिलेबल है एस यू एस यू, यानी कि जो सिलेबल्स है हमारे पास टोटल एट आएंगे। एट सिलेबल मिलकर क्या बनाते हैं? फोर Meter बनाते हैं, और फोर Meter को हम लोग टेट्रामीटर कहते हैं। आपको आता होगा ना counting, mono, di, tri, tetra, penta, hexa, ये हेप्टा, ये सारे क्या है? ये सारी काउंटिंग है। अगर मोनो हो मतलब एक, अगर दो हो मतलब डाई, तीन हो मतलब ट्राई, अगर चार हो मतलब टेट्रा। जैसे कि यहाँ पे चार है हमारे पास Meter, तो वो टेट्रामीटर हो गया। तीन Meter होते तो वो ट्राई Meter हो जाना था, दो Meter होते तो वो डाई Meter हो जाना था, एक Meter होता वो मोनोमीटर होता, पाँच Meter है तो वो पेंटामीटर था, ठीक। इस तरह से ही एनापेस्टिक हेक्सामीटर, हेक्सा है समझ लगी हम लोग को, यहाँ पे छः Meter होंगे, छः Meter मतलब बारह सिलेबल होंगे। और एनापेस्टिक है तो हमें पता लग गया, हम लोगों ने पीछे पढ़ा था कि एनापेस्ट के अंदर हमारे पास दो अनस्ट्रेस सिलेबल होते हैं और एक स्ट्रेस्ड होता है, यानी कि you unstressed, unstressed और स्ट्रेस्ड, ये स्ट्रक्चर होता है। तो it means यहाँ पे हमारे पास जो आ रहा है एनापेस्टिक, इधर है एनापेस्टिक हेक्सामीटर के अंदर हमारे पास जो आ रहा है वो छः Meter हैं, जो कि अनस्ट्रेस्ड, अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस का पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। क्लियर? यानी कि बारह सिलेबल हैं और बारह सिलेबल अनस्ट्रेस्ड, अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस का पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। इस तरह से हमारे पास जो नेक्स्ट है वो है डिक्टेलिक हेक्सामीटर। अक्सर सीएसएस के पेपर के अंदर ही हमारे पास क्वेश्चन आता है कि डिक्टेलिक हेक्सामीटर क्या है या हीरोइक हेक्सामीटर क्या होता है। तो हीरोइक हेक्सामीटर को हम लोग डिक्टेलिक हेक्सामीटर भी कहते हैं या डिक्टेलिक हेक्सामीटर को हम लोग हीरोइक हेक्सामीटर भी कहते हैं।
अब ये डेक्टेलिक हेक्सामीटर जो है ना, इसमें बेसिकली छः डेक्टल्स होते हैं। डेक्टल किसे कहते हैं हम लोग? डेक्टल हम लोगों ने बताया, पढ़ा था ना पीछे, ये देखें स्क्रीन पे कि डेक्टल में क्या होता है हमारे पास कि एक स्ट्रेस्ड होता है, फिर दो अनस्ट्रेस्ड होते हैं, ठीक, एक स्ट्रेस्ड दो अनस्ट्रेस्ड। अगर हम दोबारा यहाँ पे वापस आए, एक स्ट्रेस्ड है, दो अनस्ट्रेस्ड है। अब ये एक स्ट्रेस दो अनस्ट्रेस्ड मल्टीप्लाई बाय सिक्स करें तो क्या बन जाता है हमारे पास एटीन, यानी इसके अंदर एटीन सिलेबल्स होंगे। इसमें हमारे पास क्या होते हैं, इसमें हमारे पास सिक्स डेक्टल्स होते हैं। यहाँ पे सिक्स डेक्टल्स होने की बेस पे ही इसको हीरोइक हेक्सामीटर कहा जाता है। सबसे ज़्यादा लंबी फॉर्म होती है Meter की, ठीक है। तो डेक्टेलिक हेक्सामीटर, हेक्सा का मतलब सिक्स ही होता है, लेकिन यहाँ पे डेक्टेलिक सिक्स होंगे, सिक्स डेक्टल्स होंगे। तो सिक्स डेक्टल्स होने की बेस पे इसको डेक्टेलिक हेक्सामीटर कहा जाता है। और अगर हम सिक्स डेक्टल्स देखें तो कितने बन जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा तीन सिलेबल्स थे टोटल, वो तीन सिलेबल्स मिलकर टोटल सिक्स कहाँ तो एटीन बन जाएंगे। और ये देखा आपने बाकी से थोड़ा सा हटके थी, तो इसी बेस पे ये इम्पोर्टेंट भी है और सीएसएस के अंदर भी आती है, पीपीएससी में भी आती है, मतलब डिफरेंट मल्टीपल टेस्ट के अंदर पूछा जाता है कि हीरोइक हेक्सामीटर क्या है। हीरोइक हेक्सामीटर सबसे ज़्यादा लंबी फॉर्म होती है Meter की, जिसके अंदर हमारे पास सिक्स डेक्टल्स होते हैं। सिक्स डेक्टल्स यानी कि तीन सिलेबल इकट्ठे आना, तीन सिलेबल जब इकट्ठे आते हैं और वो सिक्स टाइम्स आते हैं तो it means वो टोटल एटीन सिलेबल्स कैरी करता है। एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पे है। फिर आयम्बिक टेट्रामीटर, आयम्बिक हम लोगों ने देखा था वही पैटर्न अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड वाला, और टेट्रामीटर यानी कि फोर टाइम। और अगर एक लाइन के अंदर फोर आयम्स आए तो it means eight syllables हैं, वो हमारे पास क्या होता है, आयम्बिक टेट्रामीटर होता है। तो these are just a few example of, uh, examples of poetic meters and their variations. Poets use meter creativity, creatively to shape the flow of their verses and evoke specific emotions or themes. The choice of meter can greatly influence the overall tone and impact of a poem. Clear? तो ये था हमारा आज का लेक्चर। और लेक्चर ख़त्म करने से पहले मैं आपको दोबारा से रिमाइंडर करा दूं कि मैंने कुछ लिंक्स जो हैं इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में डाले हैं। आपने लेक्चर सुन के उन लिंक्स को लाजमी सुनना ताकि आपको जो रिस्पेक्टिव टॉपिक है हमारा, Meter क्या होता है, सिलेबल क्या होता है, फुट क्या होता है और टाइप्स ऑफ Meter क्या क्या है, ये सब कुछ मैंने वहाँ पे इन डिटेल डिस्कस किया हुआ है, वो आपको क्लियर हो जाए अच्छे से, कोई भी इनके अंदर कन्फ्यूजन बाकी ना रहे। ये जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको अच्छे से क्लियर रहें क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लाजमी सुन लीजिएगा वो, ठीक है। Thank you for watching this video. Video पसंद है वीडियो को लाइक भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दुआ में खास याद रखिएगा। Stay tuned with us, take care.